नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हर्षज और आप देख रहे हैं एडवाइसर हर्ष चैनल। आज की वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ कि Pacl मनी आपको रिफंड कैसे मिलेगा, उसके एक स्टेप वाइज मैंने आपको एक वीडियो बनाई है। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि आपको आवेदन कैसे करना है, वो भी अपने मोबाइल से एकदम फ्री तरीके से। दोस्तों, मैंने आपको लास्ट टाइम वादा भी किया था कि मैं आपको एक वीडियो ऐसे बना के दूंगा जो आपके आपके मोबाइल से आपको रिफंड का online फॉर्म कैसे करना है, आवेदन कैसे करना है। तो ये मैंने वीडियो आपके लिए बनाई है। इस वीडियो को आप पूरा देखिए, आपको फुल जानकारी इसमें मिल जाएगी। और इसका मैं क्रेडिट अपने दोस्त को दूंगा जिसने मुझे वीडियो रिकॉर्ड करके दिया है, जिसका मैंने फॉर्म इसमें भर के दिया है। तो मुझे होप है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी।
Pacl लिमिटेड के मामले से संबंधित सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति आर एम लोढ़ा समिति को Pacl लिमिटेड के निवेशक दावे संबंधी अपने आवेदन कैसे प्रस्तुत करें? online पोर्टल के माध्यम से धन वापसी यानी कि रिफंड संबंधी आवेदन प्रस्तुत करने की चरणबद्ध प्रक्रिया। धन वापसी की संक्षिप्त प्रक्रिया। Pacl लिमिटेड के मामले से संबंधित सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति आर एम लोढ़ा समिति वह समिति है जिसका गठन Sebi द्वारा सुब्रत भट्टाचार्य बनाम Sebi, जिसका सी ए नंबर एक तीन तीन शून्य एक स्लैश दो शून्य एक पाँच है, के मामले में और दूसरे संबंधित मामलों में भारत के माननीय उच्चतम न्यायालय के निर्देशानुसार भारत के पूर्व मुख्य न्यायमूर्ति माननीय श्री आर एम लोढ़ा की अध्यक्षता में किया गया है। इस समिति का मुख्य कार्य Pacl की संपत्तियों की बिक्री आदि करना है ताकि बिक्री से मिलने वाले पैसे से उन निवेशकों का भुगतान किया जा सके जिन्होंने अपना पैसा लगाया हो। इस संबंध में Pacl के जिन निवेशकों के दावे बकाया हो, उन निवेशकों को समिति यह सूचित करना चाहती है कि वे रिफंड के लिए दावे संबंधी अपने आवेदन www.sebipaclrefund.co.in पर प्रस्तुत कर सकते हैं। दावे संबंधी आवेदन प्रस्तुत करने की अंतिम तारीख 30 अप्रैल 2019 है। दावे संबंधी आवेदन प्रस्तुत करने के लिए आपको ये दस्तावेज चाहिए। Pacl का प्रमाण पत्र या रसीद, पैन कार्ड, रद्द किया हुआ चेक या बैंक का सत्यापन पत्र यानी कि वेरिफिकेशन लेटर, फोटो। दावे संबंधी आवेदन इस प्रकार प्रस्तुत करें। www.sebipaclrefund.co.in पर जाते ही आप होम पेज पर पहुंच जाएंगे। फिर आप होम पेज पर दिख रहे रजिस्ट्रेशन के आइकन पर क्लिक करें। रजिस्ट्रेशन के आइकन पर क्लिक करते ही यह पेज दिखाई देगा। दिए हुए सभी कॉलम भरें। अपना Pacl का रजिस्ट्रेशन नंबर दर्ज करें। रजिस्ट्रेशन नंबर आपको Pacl के प्रमाण पत्र में बाईं तरफ लिखा हुआ मिल जाएगा। अपना Pacl का रजिस्ट्रेशन नंबर दोबारा डालें। स्क्रीन पर दिखने वाला कैप्चा टाइप करें। अब अपना मोबाइल नंबर डालें। अपना मोबाइल नंबर डालने के बाद जनरेट ओटीपी के आइकन पर क्लिक करें। फिर आप यहाँ दिखने वाली स्क्रीन में वह ओटीपी डालें जो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आया हो।
यदि आपको ओटीपी न मिले या यदि आपने गलत ओटीपी डाल दिया हो तो आप फिर से ओटीपी जनरेट कर सकते हैं। एक बार जब आप सही ओटीपी डाल देंगे तब उसके बाद आपको अपने आवेदन के लिए पासवर्ड बनाना पड़ेगा। अब आप फिर से वही पासवर्ड डालें जो आपने अपने आवेदन के लिए बनाया है। एक बार जब आप सही पासवर्ड डाल देंगे तब स्क्रीन पर यह संदेश दिखाई देगा कि आपका रजिस्ट्रेशन सफलतापूर्वक पूरा हो गया है। अब दावे संबंधी अपना आवेदन प्रस्तुत करने के लिए लॉगिन करें। अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालें, अपना पासवर्ड डालें, कैप्चा डालें। ये विवरण डालने के बाद दावे संबंधी अपना आवेदन प्रस्तुत करने के लिए लॉगिन करें। एक बार जब आप लॉगिन कर लेंगे तब आप दावे संबंधी अपना आवेदन प्रस्तुत करने की प्रक्रिया के पहले चरण में पहुंच जाएंगे। अब अपना नाम ठीक वैसा ही डालें जैसा Pacl के प्रमाण पत्र पर लिखा हुआ हो। अपना नाम ठीक वैसा ही डालें जैसा पैन कार्ड पर लिखा हुआ हो और साथ ही पैन नंबर भी डालें। इस रजिस्ट्रेशन नंबर के संबंध में आपके पास जितने भी Pacl के प्रमाण पत्र और रसीदें हो उनकी कुल संख्या यहाँ डालें। यदि आपके पास Pacl का एक प्रमाण पत्र हो और दो रसीदें हो तो इस तरह से Pacl के प्रमाण पत्र और रसीदों को मिलाकर कुल संख्या तीन हुई। इस रजिस्ट्रेशन नंबर के संबंध में दावे की कुल रकम यहाँ डालें। दावे की कुल रकम की गणना उसी प्रकार की जाएगी जैसा यहाँ बताया गया है। यदि आपको Pacl द्वारा भूमि आवंटित की गई है तो यस पर क्लिक करें, अन्यथा नो पर क्लिक करें। यदि आपने भूमि आवंटित कॉलम में यस का चयन किया है तो आवंटित भूमि का क्षेत्रफल वर्ग गज स्लैश स्क्वायर यार्ड में दर्ज करें। आप यह विवरण सेव कर ले और फिर प्रक्रिया के दूसरे चरण में पहुंच जाए। अब प्रक्रिया के दूसरे चरण में आप अपने बैंक विवरण डालेंगे। कृपया अपना नाम ठीक वैसा ही डालें जैसा बैंक खाते में लिखा हुआ हो। फिर ड्रॉप डाउन में दी हुई सूची में से IFSC कोड चुनें। फिर अपनी बैंक खाता संख्या डालें। अपनी बैंक खाता संख्या दोबारा डालें।
फिर ड्रॉप डाउन में दी हुई सूची में से यह चुनें कि आपका खाता बचत खाता यानी कि सेविंग अकाउंट है या फिर चालू खाता यानी कि करंट अकाउंट है। आप ये विवरण सेव कर ले और फिर प्रक्रिया के तीसरे चरण में पहुंच जाए। अब इसके बाद आप प्रक्रिया के तीसरे चरण में आ जाएंगे, जहां आप समर्थक दस्तावेज यानी कि सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। फिर अपनी फ़ोटो अपलोड करें। अब आप अपने पैन कार्ड की स्कैन की हुई कॉपी अपलोड करें। अब रद्द किए हुए चेक की स्कैन की हुई कॉपी अपलोड करें। यदि आपके पास चेकबुक न हो तो बैंक की जिस शाखा में आपका खाता हो उस शाखा द्वारा इस फॉर्मेट में जारी किए गए बैंक अकाउंट वेरिफिकेशन लेटर की कॉपी अपलोड कर सकते हैं। आप ये विवरण सेव कर ले और फिर प्रक्रिया के चौथे चरण पहुंच जाए। अब इसके बाद आप प्रक्रिया के चौथे चरण में आ जाएंगे, जहां आप Pacl का प्रमाण पत्र और रसीदें अपलोड करेंगे। फिर ड्रॉप डाउन में दी हुई सूची में से Pacl सर्टिफिकेट चुनें। फिर आप रसीद नंबर, रसीद की तारीख और रकम के विवरण उनके लिए दिए हुए कॉलम में भरें। फिर Pacl सर्टिफिकेट अपलोड करें और सेव बटन पे क्लिक करें। फिर आप किए गए भुगतानों से संबंधित रसीदों के विवरण डालने के लिए ऐड न्यू पे क्लिक करें और यहाँ ड्रॉप डाउन में दी हुई सूची में से Pacl रिसिप्ट्स का विकल्प चुनें। फिर आप रसीद नंबर, रसीद की तारीख और रकम के विवरण उनके लिए दिए हुए कॉलमों में भरें। फिर रसीद अपलोड करें और सेव बटन पे क्लिक करें। यदि आपके पास और भी रसीदें हो तो आप उन्हें ऐड न्यू पर क्लिक करके डाल सकते हैं। एक बार जब सभी रसीदें अपलोड हो जाए तो आप यह जांच लें कि अपलोड किए गए दस्तावेज नीचे सारणी में दिख रहे हैं या नहीं। जब आप इस बात से संतुष्ट हो जाए कि सभी विवरण डल गए हैं, तब आप प्रीव्यू एंड सबमिट पर क्लिक करें। अब आपके सामने एक प्रीव्यू स्क्रीन खुल जाएगी, जिसमें आपके द्वारा डले गए सभी विवरण दिखेंगे। यदि आप प्रीव्यू स्क्रीन पर दिख रही जानकारी से संतुष्ट न हो तो आप कैंसिल के आइकन पर क्लिक करके पीछे जाकर अपने आवेदन में बदलाव कर सकते हैं। यदि आप प्रीव्यू स्क्रीन पर दिख रही जानकारी से संतुष्ट हो जाए तो आप I agree पे क्लिक करें और फिर फाइनल सबमिट पे क्लिक करें। आपका आवेदन समिति के पास प्रस्तुत हो जाएगा। एक बार जब आप फाइनल सबमिट के बटन पर क्लिक कर देते हैं, तब आपको एक एक्नॉलेजमेंट नंबर मिल जाएगा। कृपया इस नंबर को नोट कर लें।
अब आप लॉगिन पेज पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालकर लॉगिन करें। स्क्रीन पे आपका acknowledgement number reference number column में दिख जाएगा। यदि आपके कोई प्रश्न या संदेह है तो कृपया अपना दावा आवेदन करने से पहले अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न यानी कि एफएक्यूज में देखें।
आशा है दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं लेटेस्ट वीडियो इस चैनल में अपलोड करते रहता हूँ। Pacl के बारे में, रिफंड न्यूज़ के बारे में अपलोड करते रहता हूँ। तब तक के लिए बने रहते हैं। जय हिंद, जय भारत।